नमस्कार दोस्तों, आज श्रीलंका और न्यूजीलैंड के बीच खेले जा रहे वर्ल्ड कप के इस इकतालीसवें मैच में न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग का फैसला किया और श्रीलंका की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए छियालीस पॉइंट चार ओवर में ऑल आउट होकर एक सौ इकहत्तर रन बनाए हैं। बात करें श्रीलंका की ओर से कोई भी बल्लेबाज इतना खास नहीं कर पाया, लेकिन जो पिछले बल्लेबाज हैं जिसमें से महेश तीक्ष्णा है, जिन्होंने इक्यानवे बॉल में अड़तीस रन की पारी खेली और नोट आउट भी रहे हैं। इसके अलावा दिलशान मधुशंका हैं, जिन्होंने भी जो ग्यारह नंबर के बल्लेबाज हैं, उन्होंने भी उन्नीस रन की पारी खेली है। इसके इसके अलावा धनंजय डी सिल्वा ने उन्नीस रन की पारी खेली और मैथ्यूज ने सोलह रन की पारी खेली है। और ओपनर बल्लेबाज कुशल परेरा ने 28 बॉल में इक्यावन रन की पारी खेली थी और इस पारी में नौ चौके व दो छक्के लगाए थे, लेकिन ये ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाए और एक समय 128 रन पर श्रीलंका के नौ विकेट गिर चुके थे, लेकिन उसके बाद दसवें विकेट के लिए जो अंतिम साझेदारी थी वो काफ़ी तैंतालीस रन की साझेदारी रही और इसने श्रीलंका को टोटल एक सौ इकहत्तर रन के स्कोर पर पहुंचाया, लेकिन अंत में छियालीस पॉइंट चार ओवर में दिलशान मधुशंका अपना कैच विकेट कीपर को थमा बैठे। तो अब न्यूजीलैंड को जीत के लिए पचास ओवर में एक सौ बहत्तर रन बनाने हैं और अभी देखा जाए तो श्रीलंका के पास भी दिलशान मधुशंका बहुत अच्छे बॉलर हैं जो काफ़ी अच्छे विकेट भी ले रहे हैं और और अभी 21 विकेट के साथ सबसे ज़्यादा विकेट लेने वालों में पॉइंट टेबल में सबसे ऊपर अभी बने हुए हैं। नौ मैच में कुल अभी तक 21 विकेट दिलशान मधुशंका ले चुके हैं। तो आज भी श्रीलंका को जिताने के लिए दिलशान मधुशंका को कुछ उसी तरह का करना होगा। दिलशान मधुशंका ने भारत के खिलाफ भी पाँच विकेट लिए थे, तो उसी तरह से आज भी पाँच छः विकेट इन्हें जल्दी ही लेने पड़ेंगे। इस अगर ऐसा कर पाते हैं तो फिर टीम एक न्यूजीलैंड से लड़ने के लायक हो जाती है। तो अभी के वीडियो में इतना ही और आगे की जानकारी के लिए प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, साथ में ही चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।